नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी के लिए jtet परीक्षा की तैयारी को लेकर के। तो jtet परीक्षा बहुत ही जल्द आपकी होने वाली है, बहुत जल्द jtet परीक्षा होगी। तो jtet परीक्षा को देखते हुए यहाँ पर आप सभी के लिए जो भी यहाँ पर JCERT जैक की किताब से अभी तक नहीं देख पाए हैं और बाजारू किताब से पढ़ रहे हैं, तो उनके लिए सबसे महत्वपूर्ण है कि आपको अगर एग्जाम में दो दिन चार दिन बचा हुआ है तो यहाँ पर JCERT की जैक का सिक्स टू एलेवन तक का पूरा नोट्स और पीडीएफ बना हुआ है। ज़्यादा करके आपको सिक्स टू टेन तक का सभी नोट्स और पीडीएफ आपको मिल जाएंगे। तो आप यहां से सारा नोट्स और पीडीएफ व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से आप यहां से परचेज कर सकते हैं। साथ में उसका वीडियो और साथ में उसकी सारी क्लासेज भी आपको दी जा रही है। अगर एक से पाँच के शिक्षक हैं तो उसके लिए पाँच सौ, छः से आठ के शिक्षक हैं तो उनके लिए भी पाँच सौ, और दोनों की तैयारी करना चाहते हैं तो सिर्फ और सिर्फ सात सौ रुपये में आपकी तैयारी करवाई जा रही है, ठीक है। और ओनली फॉर यहाँ पर जैक की किताब JCERT six to ten से करवाया जा रहा है, जो कि आपका एग्जाम में एक सौ एक प्रतिशत प्रश्न आने की गारंटी भी रहेगी, ठीक है। तो बाजारों किताब अगर आप ले भी लिए हैं या कहीं अन्य चैनल से भी आप तैयारी कर रहे हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर पाँच सौ एक रुपये में जोड़ करके कम समय में ज़्यादा अगर अंक भिड़ाना है तो आप यहाँ से जरूर जुड़ जाइएगा। अभी मोबाइल नंबर दिया गया है nine six three one zero five four two two six पर, ठीक है। अब यहाँ पर एक बात आपको बता देते हैं, आपके लिए यहाँ पर एक test series की भी शुरुआत कर दी गई है हमारे यहाँ से। जो भी शिक्षक इसमें चाहते हैं कि हम test series में भाग लें तो एक से पाँच के अभी यहाँ पर test series शुरू हो गई है। तो बीस test series में यदि आप भाग लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको प्रत्येक test series की कीमत होती है दस रुपये, जिसमें आप भाग ले सकते हैं। लेकिन अभी उस test series के लिए अगर बीस के लिए आप एक बार पेमेंट करते हैं तो आपको यहाँ पर देना पड़ता है देखिए एक सौ पचास रुपये, जिसमें आपको यहाँ पर ऑफर भी चल रहा है और आपको यहाँ पर प्राइज भी दिए जाते हैं। इसमें जो फर्स्ट करेंगे उनको पचास रुपये का प्राइज है, सेकेंड कैंडिडेट को बीस रुपये का प्राइज है और थर्ड कैंडिडेट को दस रुपये का प्राइज है। तो प्रत्येक टेस्ट में तीन प्राइज आपको दिए जाएंगे। आप इसमें अपना परचम लहरा सकते हैं, आप इसमें भाग ले सकते हैं। तो डेढ़ सौ रुपये में यहाँ पर आप बीस test series भी कर सकते हैं। तो आप अभी जुड़ जाइएगा जैक और JCERT के किताब से पढ़ने के लिए। चलिए चलते हैं महत्वपूर्ण प्रश्न की ओर।
देखिए हम आपके लिए यहाँ पर test series सिक्स लेकर के आए हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिएगा इस चैनल पर test series की सुविधा कर दी गई है, जो आपको जैक मॉडल jtet के एग्जाम के जैसा test series चल रहा है। तो आप सभी जो नहीं जुड़े हैं वो जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर test series छः हो गया है और इसके विजेता का नाम हम आपको बता देते हैं। डेली यहाँ पर विनर को प्राइज दिए जा रहे हैं, तो आप में से जो भी जुड़ना चाहते हैं और यहाँ से प्राइज लेना चाहते हैं, साथ ही साथ यहाँ पर jtet में एक सौ एक प्रतिशत सफलता पाना चाहते हैं, तो आप अभी कभी यहाँ पर test series में अवश्य जुड़िए। साथ ही साथ इसकी पूरी तैयारी आपको JCERT जैक किताब से करवाई जा रही है, आप यहाँ से जुड़ करके तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए test series छः के विजेता का नाम इस प्रकार है।
फर्स्ट प्राइज प्रथम पुरस्कार लोकेश कुमार सिंह जो गोड्डा के रहने वाले हैं, पचास रुपये की राशि उनको भेज दी गई है। सेकेंड प्राइज महेश प्रसाद महतो जो गिरिडीह के रहने वाले हैं, उनको बीस रुपये का पुरस्कार दिया गया है। और थर्ड प्राइज सुरेंद्र यादव जी हैं जो हजारीबाग के रहने वाले हैं, दस रुपये का पुरस्कार राशि दिया गया है। इन सभी विजेताओं से मेरा आग्रह होगा कि जो भी प्राइज नहीं लिए होंगे वे अपना फ़ोन पे नंबर भेज देंगे, आपको तुरंत भर में पुरस्कार की राशि भेज दी जाती है। तो आप अभी के अभी अवश्य जुड़िएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर प्रश्न है, रमेश पत्र चश्मा से पढ़ता है, इसमें कौन सा कारक है बताइएगा। रमेश जो है पत्र चश्मा से पढ़ता है, इसमें कौन सा कारक है, ठीक है। कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, अपादान कारक, ठीक है, कौन सा कारक होगा। देखिए कारक का पूरा चैप्टर और वीडियो क्लास पूरा कंप्लीट करवा दिया गया है, जो जुड़े हैं उनको पता है और जो नहीं जुड़े हैं जुड़ जाइएगा, आपको सारा कुछ उसका वीडियो और नोट्स मिल जाएगा। यहाँ पर पूरे कारक में से कहीं से भी प्रश्न आएगा ना तो आपको बता देते हैं कुछ नोट्स और वीडियो को देख लीजिए तो भविष्य में कभी छूटेगा ही नहीं छूटेगा, ऐसा आपको बता दिए, ठीक है। देखिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर चिन्ह जो है कारक का विभक्ति चिन्ह एक से आया हुआ है, क्या आया हुआ है, से, ठीक है। ये से जो है दो गो में आता है, याद रखिएगा, ये से दो जगहों में, दो में आता है, तो कंफ्यूजन दूर रखिएगा। एक करण कारक में आता है और एक आता है अपादान कारक में, दोनों में से आता है, दोनों में से आता है, दिमाग में रख लीजिए। लेकिन ये करण कारक कब होगा और अपादान कब होगा, दोनों को समझना बहुत ही आप लोगों के लिए जरूरी होगा, ठीक है। तो देखिए अपादान कारक कब होता है, जब कोई एक चीज़ दूसरे चीज़ से अलग होता है, ठीक है, जब एक चीज़ दूसरे चीज़ से अलग होता है। जैसे पेड़, पेड़ है, इसमें पत्ती लगी हुई है, तो पेड़ से पत्ती गिर गया, अब पेड़ से पत्ती नीचे गिर गया, तो ये अलगाव हो रहा है, बिलगाव हो रहा है, माने अलग हो रहा है। तो अलग होने के सेंस में अगर से आएगा, अलग होने के सेंस में आपको लगे कि कोई चीज़ किसी चीज़ से अलग हो रहा है, वहाँ से हट रहा है, पहले उस पर था और उसे हट गया, तो अलगाव हो गया, तो वहाँ पर से का मतलब आपका हो जाएगा, यहाँ पर, वहाँ पर से का मतलब आपको हो जाएगा अपादान कारक, वहाँ पर से का मतलब अपादान कारक, ठीक है। अब देखिएगा, अगर से यहाँ पर कोई साधन से चल रहा है, कोई साधन से अगर कोई काम करने का पता चल रहा हो कि किसी साधन के द्वारा काम हो रहा है, तो वहाँ पर से का अर्थ जो है आपका यहाँ पर चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ पर से का, देखिए रमेश पत्र चश्मा से पढ़ता है, इसमें कौन सा कारक है, कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, अपादान कारक, ठीक है। तो रमेश पत्र चश्मा से पढ़ता है, इसमें जो कारक है वो आपका यहाँ पर हो जाएगा करण कारक, ठीक है। कौन सा कारक हो जाएगा, करण कारक। अगला देखिएगा, रमेश एक मोबाइल खरीदा, वह मोबाइल बहुत ही अच्छा है, इसमें सर्वनाम कौन है। रमेश एक मोबाइल खरीदा, वह मोबाइल बहुत ही अच्छा है, इसमें सर्वनाम कौन है आपको बताना है, ठीक है। इसमें सर्वनाम कौन है आपको बताना है, ठीक है। तो देखिए रमेश एक मोबाइल खरीदा, वह मोबाइल बहुत ही अच्छा है, इसमें सर्वनाम कौन है आपको बताना है। तो आपको हम बता देते हैं, यहाँ पर देखिए सर्वनाम, जो यहाँ पर संज्ञा के बदले में आता है, जो संज्ञा के बदले में आता है सर्वनाम, तो वह यहाँ पर संज्ञा के बदले में आया है, तो इसलिए यह क्या चीज़ है, सर्वनाम है, ठीक है। तो अब देखिएगा यहाँ पर वह है, तो वह जो है यहाँ पर सर्वनाम है, वही जो है आपका प्रोनाउन है, ठीक है। तो संज्ञा के बदले में जो आया, जैसे यहाँ रमेश एक मोबाइल खरीदा, रमेश का मोबाइल बहुत ही अच्छा है, तो संज्ञा ही हो जाता है, लेकिन एक ही नाम को बार बार नहीं लिखा जाता, तो रमेश के बदला में वह लगा है, तो संज्ञा के बदले में जो आया वो सर्वनाम है, वह इसका आंसर हो गया, ठीक है। इसमें कौन सा कर्मक क्रिया है आपको बताना है, इसमें कौन सा कर्मक क्रिया है, ठीक है। राम पढ़ा, सीता सोई, राधा पुस्तक पढ़ती है, श्याम सो रहा है, ठीक है। इसमें कौन सा कर्मक क्रिया है आपको बताना है, ठीक है। देखिए सकर्मक क्रिया में क्या होता है, जिसमें कर्म साथ में हो, देखिए साथ में हो तब, देखिए साथ में हो, साथ, साथ में स, तब सकर्मक हो रहा है, साथ में स तब सकर्मक, याद रखिएगा। तो जिसमें कर्म साथ में हो, कर्म का मतलब समझ रहे हैं ना, ऑब्जेक्ट, जैसे क्या, जैसे क्या, देखिए यहाँ पर एक है राम पढ़ा, राम पढ़ा, इसमें ये क्या चीज़ है, सब्जेक्ट, इसमें सब्जेक्ट मतलब करता है, करने वाला, और ये पढ़ना क्या है, क्रिया। इसमें कर्म कहीं है नहीं है, इसमें कर्म कहीं नहीं है। तो जिसमें कर्म हो साथ में, कर्म साथ में हो तो सकर्मक। कर्म देखिए कर्म साथ में हो, पीछे से मुड़ जाइए, सकर्मक, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ पर आ, राधा पुस्तक पढ़ी तो राधा कर्ता हो गया, अब पढ़ना क्रिया हो गया, लेकिन पुस्तक क्या हो गया, कर्म हो गया। तो इसमें कर्म है, तो जिसमें कर्म हो वही सकर्मक होगा, यानी राइट आंसर इसका सी होगा। कोई भी डाउट हो फोन करें और तुरंत जुड़ करके यहाँ से तैयारी करें, और किसी भी तरह का क्यूरी के लिए आप तुरंत फोन करके संपर्क करके पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए, अध्यापक का स्त्रीलिंग रूप है, अध्यापक, अध्यापिका, अध्यापका या सभी, ठीक है। तो अध्यापक का स्त्रीलिंग रूप क्या होगा बताना है, तो अध्यापक का स्त्रीलिंग रूप हो जाएगा अध्यापिका, क्या हो जाएगा, अध्यापिका हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, कौन सी परत हमें पृथ्वी पर आने वाली हानिकारक पराबैंगनी विकिरण से बचाती है? कौन सी परत हमें पृथ्वी पर आने वाली हानिकारक पराबैंगनी विकिरण से बचाती है? ओजोन परत, हीलियम परत, आयन परत या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए कौन सी परत है जो हमें आने वाली हानिकारक पराबैंगनी से बचाती है? ओजोन परत, हीलियम परत, आयन परत या कोई नहीं। तो ओजोन परत कौन सी परत होता है? देखिए पृथ्वी के वायुमंडल की जो विभिन्न परतों का बारे में पढ़े होंगे, एक है क्षोभ मंडल, सप्ताभ मंडल और फिर मध्य मंडल, आयन मंडल, ठीक है। तो ये बीच में जो परत होती है ना, एक ओजोन परत होती है जो पृथ्वी पर आने वाले हानिकारक पराबैंगनी किरण को बचाती है, ठीक है। तो यही ओजोन परत जो है हमको हानिकारक पराबैंगनी किरण से बचाती है, क्लियर।
माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? आपको बताना है कि इसमें माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है। अट्ठासी सौ मीटर, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर, छियासठ सौ मीटर, छिहत्तर सौ मीटर, कोई नहीं, ठीक है। तो माउंट एवरेस्ट की जो ऊंचाई है वो आपका यहाँ पर देखिए, ऐसे पहले के किताब में देखिएगा तो ज़्यादा करके आपको मिलेगा आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर है, ठीक है। लेकिन अभी देखिए कहीं कहीं आपको जब परीक्षा हो रहा तो उसमें आपको ये भी मिल रहा है आठ हज़ार आठ सौ बावन मीटर। तो ध्यान रखिएगा इसमें से क्या मिलता है आपको, अगर अड़तालीस नहीं रहेगा तो वहाँ बावन भी हो सकता है, दे सकता है, क्योंकि अभी इसका कुछ बढ़ाया गया है ऊंचाई, ठीक है। तो आठ हज़ार आठ सौ बावन भी आ रहा है बहुत बहुत से एग्जामों में, तो आप ध्यान में रखिएगा। ऐसे पहले के जितने टेक्स्ट बुक हैं आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस है, क्लियर। चलिए अगला देखिएगा, सतपुड़ा पर्वत किस राज्य में स्थित है? सतपुड़ा पर्वत किस राज्य में? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश या कोई नहीं। तो सतपुड़ा पर्वत आपको मध्य प्रदेश में स्थित है। ऐसे जंतु जो भोजन के रूप में मांस और घास दोनों को ही खाते हैं, ऐसे जंतु जो भोजन के रूप में मांस और घास दोनों को ही खाते हैं क्या कहलाता है? शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी या सभी, ठीक है। जो भोजन के रूप में मांस और घास दोनों को खाते हैं उसको हम लोग यहाँ पर कहते हैं सर्वाहारी। जो केवल घास खाते हैं शाकाहारी, जो केवल मांस खाते हैं मांसाहारी, लेकिन जो दोनों खाते हैं सर्वाहारी, ठीक है। अब यहाँ पर पूछेगा मनुष्य किस प्रकार का प्राणी है? मनुष्य किस प्रकार का प्राणी है? तो मनुष्य कुछ शाकाहारी भी है, कुछ मांसाहारी भी है, कुछ सर्वाहारी भी, तीनों प्रकार का है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, Write the plural words of ox. Ox का प्लूरल क्या होगा? Write the plural words of ox. Ox का प्लूरल क्या होगा? ऑक्सेज, ऑक्स, ऑक्सेन, ऑक्सन, क्या होगा, ठीक है। देखिए ये प्रश्न तो बहुत ही एम है, सब राज्यों के शिक्षक पात्रता परीक्षा में पूछ ही दिया गया है, तो आप देख लीजिएगा यहाँ पर क्या होगा। तो ऑक्स का क्या होता है? ऑक्स का एक मैंने एक्सेप्शन ही सब है, इस सबसे ही पूछता है। ऑक्स का ऑक्सेन होता है, क्या होता है? ऑक्स का ऑक्सेन होता है प्लूरल फॉर्म। एक्सेप्शन वाली चीज़ें ज़्यादा आती है, इसीलिए हमने उनको आपको दिया है। और यहाँ पर केवल वैसे प्रश्न ही दिया है जो शिक्षक पात्रता परीक्षा में आया हुआ है, बाहर का कुछ भी प्रश्न नहीं है, और सब जैसे टेस्ट बुक का भी है। Which of the following words is an abstract noun. इसमें से कौन सा वर्ड्स ऐसा है जो अबस्ट्रैक्ट नाउन है, यानी भाववाचक संज्ञा है, ठीक है। अबस्ट्रैक्ट नाउन भाववाचक संज्ञा, ठीक है। चलिए देखते हैं। आयरन, ऑप्शन है आयरन। आयरन बताइए किसका है? आयरन, आयरन यहाँ पर इलेक्ट्रिक का है, अगर लोहा का है तो ये तो मटेरियल में चला जाएगा। ग्रुप, ग्रुप समूह है तो एक ग्रुप समूह है तो एक किस में चला जाएगा आपको? तो ये आपको आपको चला जाएगा कलेक्टिव में, समूहवाचक संज्ञा में चला जाएगा। यंग, यंग देखिए अवस्था, ये क्या है? अवस्था। तो अवस्था, गुण, दोष, स्वभाव वाली चीज़ें किस में चली जाती है? भाववाचक में, अबस्ट्रैक्ट में चला जाता है, तो यही अबस्ट्रैक्ट है। और राम किस में चला जाएगा? तो राम आपका यहाँ पर आ, आ, क्या नाम है, ये प्रॉपर में चला जाएगा, ठीक है, प्रॉपर में। क्लियर। चलिए अगला देखिएगा,
Which of the following words is a material noun, which of the following words is a material noun. इसमें कौन सा वर्ड्स ऐसा है जो मटेरियल नाउन है, द्रव्यवाचक वाचक संज्ञा है, ठीक है। Air, cow, gold, class. Class तो मटेरियल क्लास कलेक्टिव हो जाएगा, काउ जो है यहाँ पर आपका कॉमन हो जाएगा, और एयर तो दूसरा में चला जाएगा। गोल्ड क्या है आपका, गोल्ड, देखिए गोल्ड किसमें चला जाएगा, तो ये मटेरियल वाले, मेटल वाली चीज़ें किसमें जाती है, मटेरियल में चली जाती है। क्लियर। चलिए अगला देखिएगा, which of the following sentence is negative, which of the following sentence is negative. इसमें से कौन सा सेंटेंस जो है निगेटिव सेंटेंस है। Ram eats a mango, does Ram eat a mango, Ram does not eat a mango, या राम ईट्स, क्या होगा। Which of the following sentence is negative, इसमें कौन निगेटिव सेंटेंस है। तो आपको पता है ना निगेटिव सेंटेंस, निगेटिव के लिए क्या लगता है, नोट लगता है। निगेटिव के लिए क्या लगता है, नोट लगता है, जहाँ निगेटिव रहता है, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पर नोट लगता है, तो देखिए इसमें, इसमें नोट लगा हुआ है, नहीं है, इसलिए निगेटिव नहीं है। इसमें नोट लगा हुआ है, नहीं है, निगेटिव नहीं है। इसमें क्वेश्चन वर्ड्स लगा है, इसलिए इंट्रोगेटिव है। इसमें देखिए नोट लगा हुआ है, तो नोट लगा हुआ है तो यही आपका निगेटिव हो जाएगा, ठीक है, यही आपका निगेटिव हो जाएगा। क्लियर, निगेटिव यही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, यदि P का P प्रतिशत बराबर 36 है तो P किसके बराबर है। यदि P का P प्रतिशत 36 है तो P किसके बराबर होगा, 15, 3600, 600 या 60, ठीक है। तो P का P प्रतिशत बराबर 36, तो P गुने P प्रतिशत बराबर कितना दे रहा है, 36 हो, तो P का मान कितना होगा। तो P गुने P और प्रतिशत है यानी बट्टा 100 बराबर कितना हो गया, 36। अब इसको सोल्व करेंगे तो ये 100 36 में गुना हो जाएगा, अब P 36 के नीचे एक है P1 में, ठीक है। तो P गुने P बराबर 36 गुने 100 हो जाएगा। क्या हम लिख सकते हैं, अब लिख सकते हैं हम P गुने P बराबर हो गया 36 गुने 100, यही हो गया ना। P P को गुना करेंगे तो P square बराबर कितना हो गया, 36 गुने 100, ठीक है। अब P square P बराबर क्या होगा, तो ये जो 36 गुने 100 है उसके ऊपर रूट बढ़ जाएगा, तो रूट हो जाएगा 36 और गुने हो जाएगा 100, ठीक है, अच्छा गुने हो जाएगा 100। अब देखिएगा यहाँ पर तो P बराबर हो जाएगा, तुम P बराबर हो जाएगा आपका 36 को वो निकाल लीजिएगा, तो 36 को इसे देखिए हम यहाँ पर स्क्वायर करने के सेंस हो गया छः गुने छः लिख सकते हैं, और 100 को देखिए दस गुने दस लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, देखिए लिख सकते हैं दस गुने दस। अब देखिए यहाँ पर ये वर्गमूल निकल गया, तो दो गो छः के लिए गो छः बाहर और दो गो दस के लिए गो दस बाहर। इसको और छोटा छोटा भी आप तोड़ सकते हैं, लेकिन देखिए एग्जाम में जितना जल्दी आप बनाइए ये आपके ऊपर निर्भर करेगा। तो P बराबर छः गुने दस, दस बराबर कितना हो गया साठ, यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। साठ किस में है, डी में है, डी आपका राइट आंसर है।
अगला है पंद्रह सेंटीमीटर भुजा वाले घन से, पंद्रह सेंटीमीटर भुजा वाले घन से तीन सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घन काटे जा सकते हैं। देखिए बहुत ही एम बी बी आई प्रश्न आपको बता दें, इतना एम बी बी आई प्रश्न है ना कि चौंका देता है और बहुत ईजी भी होता है, लेकिन नहीं देखे रहिएगा तो आपको यहाँ पर क्या हो जाएगा, नहीं बनेगा, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या होता है ना, इसमें देखिए होता यह है कि बड़ा घन दिया हुआ रहेगा या बड़ा गोला दिया हुआ रहेगा, उसमें से छोटा गोला कितना संख्या का बनेगा, कुछ भी दे देता है, शंकु भी दे देगा, ठीक है। तो पंद्रह सेंटीमीटर भुजा वाले घन से तीन सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घन काटे जा सकते हैं, यही है। ये, ये बड़ा, ये घन का साइज क्या है, बड़ा है, और ये घन का साइज क्या है, छोटा है। तो बड़का वाला घन के आयतन में छोटका वाला घन के आयतन से जब भाग दीजिएगा ना तो जो आता है वह ओकर संख्या पता चल जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर क्या आएगा, अब आप देखिएगा तो यहाँ पर बड़का घन का आयतन बराबर भुजा का क्यों, तो पंद्रह गुने पंद्रह गुने पंद्रह, और छोटका घन से भाग दे दीजिए तो तीन गुने तीन गुने तीन हो गया ना, तीन पचे पंद्रह। अब देखिए तीन पचे पंद्रह, अब देखिए तीन पचे पंद्रह, पचा पच्चीस, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस हो जाएगा। क्लियर, एक सौ पच्चीस हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, समकोण त्रिभुज कितने अंश का होता है। आपको बताना है कि समकोण त्रिभुज जो है वो कितने अंश का होता है, सत्तर डिग्री, अस्सी डिग्री, नब्बे डिग्री, एक सौ बीस डिग्री, ठीक है। तो एक समकोण त्रिभुज जो होता है, देखिए समकोण त्रिभुज तो आप देख रहे हैं पूरा एक्यूरेट क्या होता है, नाइन्टी डिग्री होता है, यहाँ पर नाइन्टी डिग्री। अगर समकोण त्रिभुज के लिए नाइन्टी डिग्री नहीं है तो समकोण होगा ही नहीं होगा, चाहे तो वो अधिक कोण हो जाएगा, चाहे तो वो न्यून कोण हो जाएगा। तो समकोण त्रिभुज के लिए कोण कितने अंश का होता है, तो नब्बे डिग्री का अंश का होता है। ये 2013 के टेट में भी आया हुआ था, ठीक है। देखिए कब क्या परीक्षा में आ जाए ये कोई नहीं जान सकता है, बस आपको देखिए जो भी चीज़ें हैं उसका जितना हो सके जानकारी प्राप्त कर लीजिए, चाहे जहाँ से हो सके, ठीक है। अब नसीब अपनी अपनी है कि किसका क्या आ जाए, लेकिन यहाँ पर जो अगर 2012-16 जैसे परीक्षा हुआ, अगर वैसे हुआ तो यहाँ से 101% आपकी सफलता निश्चित है, एकदम 100%, ठीक है। और बाकी तो अभी जैसा होगा देखा जाएगा। ए का पावर फाइव बराबर बत्तीस है तो ए का मान क्या होगा बताना है। ए का पावर फाइव बराबर बत्तीस है तो ए का मान क्या होगा, ठीक है। आ, दो होगा, तीन होगा, चार होगा या पाँच होगा, क्या होगा हम देखते हैं, ठीक है। देखिए ए का पावर फाइव है, ए का पावर फाइव बराबर बत्तीस, ए बराबर क्या हो जाएगा, ए बराबर तो हम लिखेंगे बत्तीस, ये बत्तीस पर रूट बैठेगा और पाँच है इसलिए यहाँ पाँच लगेगा। ऐसे भी कर सकते हैं आप, ऐसे ही बना सकते हैं। बनाने का और भी तरीका है, पहले हम आपको बता देते हैं। इधर से जो हटता है वो इधर दो के लिए सिर्फ रूट रहता है। अगर यहाँ पर तीन होता है, इसको समझ लीजिएगा हमारी बात को, अगर ए का पावर स्क्वायर बराबर फाइव है तो ए बराबर ये स्क्वायर के लिए ये फाइव, ये रूट लिखा था, यहाँ दो छिपा हुआ रहता है, लिखते नहीं है, लेकिन दो से जैसे बड़ा आ जाए, यहाँ तीन आ जाए तो ए बराबर यहाँ तीन हो जाएगा, यहाँ चार आ जाए तो यहाँ चार हो जाएगा, यहाँ पाँच आ जाए तो यहाँ पाँच हो जाएगा बाहर में, ठीक है। क्लियर हो गए होंगे ना, चलिए क्लियर हो गए। तो अब है आपके पास देखिए ए का पावर फाइव बराबर बत्तीस, अगर उस नियम के अनुसार बनाइएगा तब तो ए बराबर हो जाएगा बत्तीस, ये अंदर हो जाएगा और यहाँ पर पाँच हो जाएगा। इसका मतलब ये पाँच का मतलब कि अंदर पाँच को अगर सेम अंक होगा तो एक बाहर निकलेगा, अगर यहाँ दो रहता है तो अंदर दो है तो एक बाहर निकलेगा, तीन रहता है तो यहाँ तीन को सेम अंक है उसके लिए एक बाहर निकलेगा, नियम यही कहता है, ठीक है। तो अब देखिएगा यहाँ पर ए बराबर आपने कर लिया यहाँ पर रूट फाइव बत्तीस कर लिया, ठीक है। बत्तीस का गुणनखंड कर लीजिए ना, दो से सोलह, दो से आठ, दो से चार और दो से पाँच, यही हो गया ना। अब देखिएगा यहाँ पर, अब यहाँ पर देख लीजिएगा आपको, तो बत्तीस हो गया आपका। तो यहाँ पर क्या हो गया आप देखिएगा, तो यहाँ पर बत्तीस को जब हम तोड़ेंगे तो यहाँ ये पाँच लिखा हुआ है, बत्तीस को दो गुने दो गुने दो गुने दो गुने दो, कितना बार हो गया, पाँच बार हो गया ना। तो ये पाँच गो के लिए एक गो खाली बाहर निकलेगा, एक गो खाली बाहर निकलेगा दो, यही आंसर हो जाएगा ए बराबर टू, ठीक है। ए बराबर टू यही आंसर हो जाएगा, ये हो गया। नहीं तो हम कर सकते हैं, देखिए ए का पावर फाइव, अब बत्तीस को जब हम तोड़े तो ये आया टू का power five, five five cancel हो गया और ए बराबर टू आंसर। जैसे आपकी इच्छा हो बना करके देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, दाल भात में कौन सा समास आपको बताना है, दाल भात में कौन सा समास है, क्लियर कीजिएगा। अव्ययी भाव, द्विगु, द्वंद्व या कोई नहीं। देखिए दोनों में क्या है, अपोजिट वर्ड है, बीच में क्या लगा है, योजक चिन्ह है, इसलिए ये किसमें चला जाएगा आपका द्वंद्व में, अपोजिट में लड़ाई होता है, द्वंद्व समास हो गया, ठीक है। चलिए अगला देखिए, राम आम खा रहा है, राम आम खा रहा है, इसमें क्रिया किस प्रकार है, सकर्मक, अकर्मक, निष्कर्मक या कोई नहीं, ठीक है। राम आम खा रहा है। अब देखिएगा राम सब्जेक्ट हो गया, खाना क्रिया हो गया और आम क्या हो गया बताइए, आम ऑब्जेक्ट हो गया। तो इसमें कर्म साथ में है, इस वाक्य में कर्म साथ में है ना, तो जिसमें कर्म साथ में उसको सकर्मक में डालिएगा, तो ये सकर्मक क्रिया हो गया, क्लियर, ये सकर्मक क्रिया हो गया। चलिए अगला देखिएगा, विकास प्रारंभ होता है, विकास कब प्रारंभ होता है आपको बताना है। विकास गर्भावस्था से, शैशवावस्था से, किशोरावस्था से, बाल्यावस्था से, ठीक है। तो विकास जो है गर्भावस्था से ही प्रारंभ हो जाता है बच्चों में, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, आगे देखेंगे आप, एक बच्चा दो प्लस दो बराबर पाँच कह रहा है, एक बच्चा दो प्लस दो बराबर पाँच कह रहा है और दो गुने आठ बराबर दस कह रहा है, यह किस विकार से संबंधित है? एलेक्सिया, डिसग्राफिया, डिस्कैलकुलिया या अफेजिया। देखिए ये एक आपको बताते हैं पठन विकार है, इस पाठ का नाम पठन विकार है। यहाँ से एक प्रश्न आपका खुल करके आता है, एक नहीं कभी कभी बढ़ करके दो भी इसका हो जाता है, तो जरूर आता है। तो अगर पठन विकार का पूरा एकदम वीडियो देखना है, पूरा उसका पीडीएफ सिलेबस सब, सब देखना है आपको, बना हुआ नोट्स और वीडियो, तो आप देखिए क्लासेस ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ जो सीडीपी का आपको बहुत ऑथेंटिक क्लास दिया गया है, बहुत कम क्लास में आपको बहुत ज़्यादा प्रश्न यहाँ से भिड़ाया जाएगा, ठीक है। तो आप अभी के अभी ज़रूर जुड़ जाइए हमारे चैनल के साथ और यहाँ से तैयारी कीजिए। यहाँ से तैयारी देखिए आपको बहुत ही सस्ते दामों पर होता है, सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ रुपये में क्षेत्रीय भाषा छोड़ करके हम सभी का अभी तैयारी करवा रहे हैं। अगर समय रहेगी तो आपकी क्षेत्रीय भाषा बाद में करवा जाएगी, लेकिन अभी जो हम फी लेते हैं वो क्षेत्रीय भाषा को छोड़ करके लेते हैं। तो आपको देखिए पाँच सौ रुपये में किसी भी एक से पाँच के लिए पाँच सौ, छः से आठ के लिए भी पाँच सौ, और दोनों लेते हैं तो सिर्फ सात सौ रुपये में हम आपको दे रहे हैं, दोनों के लिए सिर्फ सात सौ रुपये लेते हैं, ठीक है। तो आप अभी कभी जुड़ जाइएगा ना, और टेस्ट सीरीज भी मार लीजिएगा, जिससे आपको परीक्षा में आने में सुविधा हो जाएगी। क्लियर? चलिए आगे देखिएगा। तो ये क्या हो जाएगा बताइए, ये, ये बच्चा जो है दो प्लस दो बराबर क्या कर रहा है, पाँच कर रहा है, और दो गुने आठ बराबर क्या कर रहा है, दस कर रहा है। तो ये बच्चा गणित की काम को नहीं कर रहा है, यानी कैलकुलेशन सही से नहीं कर पा रहा है, कैलकुलेशन कैलकुलेशन नहीं कर पा रहा है, यही हो रहा है ना। तो कैलकुलेशन वाला बीमारी को क्या कहते हैं पता है ना, कैलकुलस, कैलकुलस तो कैलकुलिया कहते हैं उसको, कैल कैलकुलेशन को कैलकुलिया याद रखिएगा। तो कैलकुलेशन वाला जितना चीज़ आ जाएगा वो कैलकुलिया में जाइएगा, और विकार है इसके लिए इसके पहले डिश लगेगा तो डिस कैलकुलिया होगा, वो क्या हो जाएगा, डिस कैलकुलिया हो जाएगा। क्लियर, डिस कैलकुलिया हो जाएगा। अगला देखिएगा, साइन स्क्वायर उनसठ डिग्री, साइन स्क्वायर उनसठ डिग्री प्लस कोस स्क्वायर उनसठ डिग्री का मान कितना है आपको बताना है। साइन स्क्वायर उनसठ डिग्री प्लस कोस स्क्वायर उनसठ डिग्री का मान कितना है। क्लियर, एक होगा, दो होगा, तीन होगा या कोई नहीं है। देखिए sine square theta plus cos square theta एक फॉर्मूला होता है, याद रखिएगा, ये त्रिकोणमिति का है। Sine square theta plus cos square theta बराबर क्या होता है, वन। अब थीटा यहाँ पर देखिए दोनों जगह सेम होना चाहिए, तो थीटा दोनों जगह कितना है, यहाँ भी उनसठ डिग्री है, यहाँ भी उनसठ डिग्री है, ठीक है। तो sine square theta plus cos square theta बराबर वन हो जाएगा। क्लियर हो गया। अगला देखिएगा, थॉर्नडाइक ने बुद्धि का कौन सा सिद्धांत दिया? थॉर्नडाइक ने बुद्धि का कौन सा सिद्धांत दिया आपको बताना है। समूह का सिद्धांत, त्रिकारक का सिद्धांत, विकासात्मक सिद्धांत, बहुकारक सिद्धांत, ठीक है। तो थॉर्नडाइक ने बुद्धि का बहुकारक सिद्धांत दिया, बहुकारक सिद्धांत कौन सा सिद्धांत दिए थे? बहुकारक सिद्धांत ना। चलिए अगला देखिएगा, थॉर्नडाइक ने अपने प्रयोग में किस जानवर का प्रयोग किया था? थॉर्नडाइक का चैप्टर भी पीडीएफ वीडियो नोट्स सारा कुछ आपको दे दिया है थॉर्नडाइक, और यहाँ से एक प्रश्न आता भी है, आप देखते हैं। तो किसका, किस जानवर पर प्रयोग किया था? तो देखिए यहाँ पर जो थॉर्नडाइक साहब जो थे, ठीक है, वो एक पिंजरा था, क्या था? एक पिंजरा था ना, याद आ रहा है आपको, पिंजरा था। और इसमें क्या था, इधर एक मांस का टुकड़ा लटकाया गया था, ठीक है, मांस का टुकड़ा लटका दिया गया था। और यहाँ पर क्या लगा हुआ था, यहाँ पर एक पिन लगा हुआ था, जिसके जरिए ये जो यहाँ पर बंद किया हुआ गेट है वो खुलता था जब ये लीवर होता था। और इसके अंदर जो थी एक बिल्ली थी, ठीक है, कौन थी? बिल्ली थी, और उसको बना दिया था। अब इसके लिए क्या था, तो ये उद्दीपक अनुक्रिया, ये यहाँ पर इसको खाना चाहते थे, लेकिन वो क्या करते थे, तो ये, ये इसको पता नहीं था कि ये गेट खुलेगा कैसे।
बिल्ली बहुत प्रयास की, बहुत प्रयास की, लेकिन एक बार देखिए जब लोग प्रयास करते हैं तो कहीं ना कहीं उसको सफलता मिलता है। तो उसका पैर जो है इस लीवर पर गया, इधर उधर हाथ पाँव मारते मारते जब ऊपर चढ़ रही थी तो एक बार पैर इसका लीवर पर गया और लीवर पर गया तो गेट खुल गया और बिल्ली बाहर निकल के मांसो खा ली। तो यही कहते हैं हम लोग सीखने का सिद्धांत। इसी तरह से बच्चे सीखते हैं, जब किसी के अंदर ललक हो, लालच हो, पूरी जो है उसमें ताकत लगा देता है और वह किसी न किसी प्रकार सीख जाता है। तो बच्चे भी इसी प्रकार से सीखते हैं, बार बार प्रयास करने के बाद कोई भी चीज़ सीखा जा सकता है, ये सीखने का सिद्धांत पर है। तो इसमें कौन थे, तो देखिए कैसे याद रखिएगा क्योंकि इसमें बहुत लोगों का है। तो थॉर्नडाइक क आता है ना, और क से याद रखिएगा कैट, कैट, और कैट का मतलब क्या होता है, बिल्ली, यानी थॉर्नडाइक याद रखिए, थॉर्नडाइक लास्ट वाला क, क से कैट, कैट से बिल्ली, यानी बिल्ली पर प्रयोग किया। क्लियर। चलिए अगला, अगला है, अगला प्रश्न है आपका, write the superlative degree of word good. Good का सुपरलेटिव डिग्री क्या होगा? ठीक है, डिग्री हम लोग comparative degree, positive degree, comparative और सुपरलेटिव पढ़ते हैं ना, तो क्या होगा यहाँ पर? तो देखिए यहाँ पर जो आपका होगा राइट द सुपरलेटिव डिग्री, तो सुपरलेटिव डिग्री गुड हो, गुड होता है, माने मेन ये पॉजिटिव हो गया, इसका कंपैरेटिव क्या होगा, बेटर हो गया, बेटर हो गया, और बेस्ट हो गया, ठीक है, बेस्ट हो गया, तो ये बेस्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर, बेस्ट आंसर हो जाएगा। आ, फिर अगला है नेक्स्ट प्रश्न है, write the antonym of word morning. Morning का अंटोनिम क्या होगा, विलोम शब्द क्या होगा आपको बताना है, इवनिंग, नाइट, डे, नन। तो यहाँ पर क्या होगा, मॉर्निंग का इवनिंग हो जाएगा, मॉर्निंग का इवनिंग हो जाएगा। क्लियर, मॉर्निंग का इवनिंग हो जाएगा। चलिए अब यहाँ पर नीचे आंसर शीट दिया गया था। देखिए जो भी शिक्षक जुड़ते हैं टेस्ट सीरीज में, आपको बता दें टेस्ट सीरीज में जुड़ते हैं तो आप क्या कीजिएगा कि प्रश्नों को जैसे इस तरह से बनाएंगे, ऊपर सबसे पहले नाम लिख देना है, फिर जिला का नाम लिख देना है, प्राप्तांक लिख देना है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर नाम, जिला का नाम, प्राप्तांक लिख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ से स्टार्ट कीजिएगा एक, एक का ए, ऊपर सबसे पहले लिखेंगे test series six seven eight जो भी आता है उसका, एक का ए, दो का बी, तीन का सी, इस तरह से करके बनाएंगे। और देखिए फिर आपको जो आंसर शीट दिया जाता है, आंसर शीट जब आपको दिया जाता है तब क्या करना है आपको आंसर शीट, तो देखिए एक का ए आपने मारा, मेरा आंसर शीट गया उससे आप मिलाए ना, अगर ए सही है तो इस तरह कर देंगे, दो का बी मारे आपका सी है तो ये कर देंगे इस तरह से। अब प्राप्तांक की जगह पर लिखेंगे आप, टोटल पच्चीस नंबर का दिया गया है, अगर आया आपका पंद्रह तो आप लिखेंगे पंद्रह बट्टे पच्चीस, अगर आया आपका बीस तो बीस बट्टे पच्चीस, अगर आया आपका इक्कीस तो इक्कीस बट्टा पच्चीस, इस तरह से लिख के अपना साइन करके भेजेंगे, ठीक है, व्हाट्सअप करेंगे। तो इस तरह से उसके बाद आपको लक्की ड्रा के माध्यम से यहाँ पर प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन किया जा रहा है, आप सभी प्राइज के हकदार बन सकते हैं। तो सभी कोई जुड़े, सभी कोई पढ़े, बहुत ही कम फी, मात्र डेढ़ सौ रुपया टेस्ट सीरीज के लिए लिया जा रहा है। तो अभी कभी अवश्य जुड़ जाइएगा। धन्यवाद।